Hello everyone, welcome to pharmacy classes. आज हम लोग इस वीडियो में स्टडी करने वाले हैं सिरप के preparation method के बारे में। सिरप का जो preparation method है ये डिपेंड करता है उस सिरप में डलने वाले जो भी इंग्रेडिएंट है उसके फिजिकल एवं केमिकल प्रॉपर्टी पे। और ये जो सिरप होता है ये जहाँ पे भी प्रिपेयर किया जाएगा वहाँ पे जो हमारा इक्विपमेंट है ये टोटली क्लीन होना चाहिए ताकि जो वहाँ पे कंटामिनेशंस के चांसेस हो वो काफ़ी कम हो। साथ ही ये जो preparation का मेथड है इसकी बात करें तो फाइव ऐसे कॉमन मेथड है जिसके द्वारा हम अपने सिरप को प्रिपेयर कर सकते हैं और इस फाइव मेथड के बारे में हम काफ़ी डिटेल स्टडी करने वाले हैं। तो आइए सबसे पहले हम स्टडी करते हैं हीट मेथड। हीट मेथड को इस्तेमाल करते हुए हम सिरप को तब प्रिपेयर करेंगे जब जो भी हमारे इंग्रेडिएंट है सिरप में डलने वाला वो टेम्परेचर के प्रेजेंस में अफेक्ट ना होता हो तो हम हीट मेथड का इस्तेमाल करते हुए हम अपने सिरप को प्रिपेयर करेंगे। साथ ही ये जो हमारा हीट मेथड है, हीट मेथड में कोई भी हमारा इंग्रेडिएंट अगर नॉन वोलाटाइल नेचर का है तभी हम इसको इस्तेमाल करेंगे। नॉन वोलाटाइल मतलब जो भी हमारा इंग्रेडिएंट है अगर वो रूम टेम्परेचर पे इवेपोरेट ना होता हो तो ऐसे इंग्रेडिएंट को हम नॉन वोलाटाइल नेचर कहते हैं। और ये ऐसे इंग्रेडिएंट को इस्तेमाल करते हुए हम अपने सिरप को प्रिपेयर करते हैं हीट मेथड के द्वारा। आइए अब हम हीट मेथड के द्वारा जो हमारा सिरप का preparation method है इसको हम एक डायग्राम की मदद से स्टडी करते हैं। आप अपने डिस्प्ले पर इस डायग्राम को देख पा रहे होंगे। इस डायग्राम में ये जो हमारा बीकर है इसमें सबसे पहले हमने वाटर को ऐड किया एवं इस वाटर में हमने सुक्रोज को ऐड किया एवं उसको हीट किया। और ये हीट हम तब तक करेंगे जब तक कि ये जो, ये जो हमारा सुक्रोज है ये कम्प्लीटली डिजॉल्व ना हो जाता है उस एक्वस सॉल्यूशंस में। और ये जो अब कम्प्लीटली डिजॉल्व हो जाएगा तो उसमें हम रिमेनिंग जो भी हमारा एक्वस मटेरियल है मतलब जो भी डिस्टिल वाटर है उसको ऐड करके वॉल्यूम को मेकअप करेंगे। वहीं इस मेथड के एडवांटेज की बात करें तो ये जो मेथड होता है सिरप प्रिपरेशंस का, ये लेस टाइम कंज्यूमिंग मेथड होता है और ये काफ़ी सिंपल होता है। आइए अब हम स्टडी करते हैं कि ये जो हमारा सिरप का preparation method है हीट के द्वारा, इस preparation method में आने वाले प्रॉब्लम्स के बारे में। जिसमें फर्स्ट प्रॉब्लम ये है कि जो भी हमारा इंग्रेडिएंट है अगर ये इंग्रेडिएंट हमारे preparation method में कोगुलेशन शो कर रहा है तो ऐसे इंग्रेडिएंट का जो कोगुलेशन है इसको सेपरेट आउट करते रहना चाहिए सिस्टम से। वहीं जो सेकंड प्रॉब्लम आती है वो ये है कि जब भी हम हीट मेथड को इस्तेमाल करते हुए हम अपने सिरप को प्रिपेयर करते हैं तो वहाँ पे जो टेम्परेचर है इसको केयरफुली कंट्रोल करना पड़ता है, वरना ये जो हमारा टेम्परेचर है अगर ये केयरफुली कंट्रोल ना किया जाए तो जो हमारा सिरप है इस सिरप का जो caramelization हो जाता है और ये जो हमारा सिरप है इसका अपीयरेंस चेंज हो जाता है। मतलब ये जो हमारा caramelization है ये हमारे शुगर का ऑक्सीडेशन रिएक्शंस होता है और ये तब होता है जब हम अपने किसी भी एक्वस मीडियम में शुगर को डिजॉल्व करके एक्सेसिव हीट करते हैं, जिसके कारण जो हमारा सिरप का जो अपीयरेंस है ये ब्राउन कलर का होता है, जो कि इंडिकेट करता है कि जो हमारा सिरप था इसका caramelization हो गया है, मतलब उसका ऑक्सीडेशन हो गया है हमारे सिरप का, जिसके द्वारा जो हमारा सिरप का अपीयरेंस है ये ब्राउन कलर का हो जाता है और ये एक नॉन इंजाइमेटिक रिएक्शंस होता है। आइए अब हम स्टडी करते हैं कि हम किस प्रकार आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि जो हमारा सिरप है इस सिरप का कारमेलाइजेशन प्रोसेस हो चुका है। आप अपने डिस्प्ले पर देख पा रहे होंगे ये जो हमारा सिरप है ये सिरप येलो कलर का है। यह, यह इंडिकेट कर रहा है कि जो हमारा सिरप का preparation method था हीट, इसमें हम अपने टेम्परेचर को कंट्रोल वे में अप्लाई करके हम अपने सिरप को प्रिपेयर करेंगे। लेकिन अगर हम इसी सिरप को प्रिपेयर करते समय अगर हम अपने टेम्परेचर को एक्सेसिव अप्लाई कर देते हैं तो ये जो हमारा सिरप है ये येलो से ब्राउन कलर का अपीयरेंस शो करेगा और जो कि यह इंडिकेट कर रहा है कि जो हमारा सिरप है इस सिरप के अं-, अंदर जो हमारा शुगर है इस शुगर का ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो चुका है। मतलब ये जो सिरप का preparation method है हीट मेथड, इस मेथड में जो भी हमारा सुक्रोज होता है इस सुक्रोज का कुछ पोर्शन ये इन्वर्जन शो करता है। आइए हम इसको एक डायग्राम के मदद से स्टडी करते हैं। आप अपने डिस्प्ले पर देख पा रहे होंगे ये जो है ये सुक्रोज है जिसका फार्मूला है C twelve H twenty two O eleven और ये जब सुक्रोज को ऐड करेंगे हम अपने इक्विपमेंट में एवं जब इसमें हम वाटर को ऐड करेंगे तो ये जो सुक्रोज है इसका हाइड्रोलिसिस होगा और जब हम एक्सेसिव हीट करेंगे जिसके द्वारा कारमेलाइजेशन रिएक्शंस होगा, मतलब कारमेलाइजेशन हो जाएगा, तो जो हमारा प्रोडक्ट बनेगा वो हमारा प्रोडक्ट होगा डेक्सट्रोज एवं लेबुलोज। यहाँ पे जो हमारा ग्लूकोज एवं फ्रुक्टोज दोनों ही प्रोडक्ट इसमें हमें देखने को मिल सकते हैं, जिसे हम इन्वर्जन प्रोसेस कहेंगे। क्योंकि ये जो इन्वर्जन हुआ हमारे शुगर का ये इसलिए हुआ क्योंकि हमने एक्सेसिव हीट अप्लाई कर दिया था अपने शुगर में। और ये जो हमारा सिरप का इन्वर्जन प्रोसेस है, ये इन्वर्जन का जो स्पीड है ये इंक्रीज हो सकता है अगर जो हमारा सिस्टम है, मतलब जो हमारा सॉल्यूशंस है, अगर उसमें एसिडिक नेचर प्रेजेंट हो तो। एसिडिक नेचर्स के कारण एक्सेसिव अमाउंट में हमारा शुगर का इन्वर्ट प्रोसेस होगा और ये जो हमारा इन्वर्ट प्रोसेस होगा जिसके कारण जो हमारा सिस्टम है उसमें इन्वर्ट शुगर्स का फॉर्मेशन होगा। साथ ही ये जो हमारा शुगर का इन्वर्जन हुआ जिसके कारण जो ये फ्रुक्टोज बन रहा है, ये फ्रुक्टोज मोर स्वीटर होता है एज कंपेयर टू सुक्रोज, जिसके कारण जो हमारा सिरप का जो हमारा स्वीटनेस है ये ओरिजिनल सिरप से चेंज हो जाता है। साथ ही ये जो हमारा सिरप होता है इस सिरप के अंदर कंसंट्रेशंस को मेजर करने के लिए हमने जो इक्विपमेंट को अप्लाई करते हैं वो होता है सैक्रोमीटर। नेक्स्ट वीडियो में हम स्टडी करेंगे सिरप के प्रिपरेशंस के अदर मेथड के बारे में।